जी नमस्कार, स्वागत है आप सभी का adhyayan mantra के ऑनलाइन पोर्टल पर और यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं रोहित वैदवान, आप हैं हैशटैग बच्चा पार्टी और ये चैनल है adhyayan mantra. धन्यवाद आप सभी का, आपने पिछले कीमती सात साल जो adhyayan mantra को दिए और उन्हीं सात सालों की वजह से आज adhyayan mantra टीचिंग के उस मुकाम पर है जो शायद हमने सात साल पहले सोचा नहीं था। तो इन्हीं सात सालों के इनाम के तौर पर जब हम बढ़ रहे हैं अपने आठवें साल की तरफ, तो ये आठवां साल जिसका नाम हमने दिया है एनर्जेटिक एट, और ये आठवां साल हमारी तरफ से डेडिकेट है हमारी हैशटैग बच्चा पार्टी को, जिसके लिए हम लेकर आए हैं अपने कुछ बेहतरीन आठ कोर्स, जिन बेहतरीन कोर्स आठ में हम कुछ नई एंट्री कर रहे हैं, जैसे कि सबसे नई एंट्री आती है हमारी वीडियो कोर्स की, मतलब जिसमें आप वीडियो देख सकते हैं अपने मोबाइल पर एक साथ सारे कोर्स को लेकर। उसके साथ साथ एंट्री आ रही है क्रैश कोर्स की, जिसमें सीटेट की डिमांड पर सीटेट का क्रैश कोर्स शामिल है। साथ साथ में कुछ अपकमिंग कोर्सेज भी हैं, अपकमिंग जो वैकेंसीज हैं उन पे भी है, जिसमें हमारा यूपी टेट और एनवीएस शामिल हो जाता है। लेकिन भूले ना, हम आपको इसमें दे रहे हैं केवीएस का नया कोर्स भी जो आपके सामने आएगा। यहाँ केवीएस साथ साथ में adhyayan mantra की जो बुक्स हैं जो आपको अमेजन पर मिलती हैं और आपने ढेर सारा प्यार आज तक जिनको दिया है, जो हमेशा ट्रेंडिंग पर रही है, उन सारी बुक्स पर भी हम देंगे आपको छब्बीस परसेंट डिस्काउंट। और साथ में सबसे लास्ट में जो हम आपको दे रहे हैं वो दे रहे हैं adhyayan mantra का एक नया ऐप जिसका नाम है adhyayan mantra कनेक्टेड। लेकिन क्या है ये adhyayan mantra कनेक्टेड, इसके बारे में हम आपको जल्दी खबर देंगे एक नई वीडियो में। लेकिन आपका सवाल होगा ये कोर्स कब से शुरू होगा या डिस्काउंट कब से शुरू होगा, तो डिस्काउंट होगा adhyayan mantra की एनिवर्सरी के दिन से, और जो दिन है छब्बीस सितंबर, और जो चलेगा महात्मा गांधी जी के बर्थडे तक, जो दिन है सेकंड ऑफ अक्टूबर। तो adhyayan mantra के साथ बने रहिएगा और एनर्जेटिक एट का फायदा उठाइएगा। Thank you so much, बने रहने के लिए धन्यवाद।
चलिए नमस्कार जी यार, hi this is Deepak here. आ जाइए गाइस, जल्दी जुड़ जाते हैं और let's start the business. Okay, let's start the business without wasting time. We'll be moving. I have 10 question for prepositions. Okay, there are some vocabularies और we'll be moving towards you know certain part of the sections जहाँ पे हम थोड़ा बहुत एक क्वेश्चन कर लेते हैं इंटरव्यू का, और we just go through with lot of other stuff as well. Okay, good morning to everyone. नमस्ते हैं, सत श्री अकाल, आदाब सबको मेरी तरफ से नमस्कार। Thank you so much. आ जाइए गाइस, है ना, आ जाइए जल्दी से और शुरू कर लेते हैं कि हमारे पास क्या-क्या ऑप्शंस हैं आज, क्या-क्या हम कर रहे हैं और सारी चीज़ें देखते हैं। पहला क्वेश्चन हमारे पास था, how do you evaluate success. देखिए, कोई मैंने बार-बार बोला there is no right and wrong answer, ठीक है, there is no right and wrong answer when you are giving the questions. Again I have told you that you be logical in whatever you say, और जितनी भी बातें आप कहते हो थोड़ा सा उस बात में थोड़ी सी एक लॉजिक होनी चाहिए और कुछ कन्वे होना चाहिए, मैसेज कन्वे होना चाहिए, ये ध्यान रखिए, है ना। नमस्कार है, ठीक है। और how do you manage to take class at 9? You ask me to come at 6 o'clock, I'll come at 6 o'clock, no problem. I don't believe so. इसमें कुछ मैनेज करना है guys, it's a regular schedule that we follow and there is hardly any difference in that. चलिए ऐसा करते हैं, जल्दी से आ जाते हैं विदाउट वेस्टिंग टाइम। मेरे ख्याल से आपको दिख रहा होगा how do you evaluate success. तो, अ, क्वेश्चन थोड़ा सा बोल्ड नहीं दिख रहा होगा, ऊपर लिखा है how do you evaluate success. यार सेलिब्रेशन की मैं बात करूं तो मैं थोड़ा शाय हूं, मैंने पहले ही बोला है, I have never been involve in kind of you know pompous kind of stuff, जहां पे बहुत ज्यादा फ्लॉन्ट किया जाता है, मेरे से नहीं होता है, मैं सही बोलूं। हाँ, बहुत प्लेन सिंपल रहने की कोशिश की जाती है from my side. I never like to flaunt anything in front of anyone, okay. So try my level best just to be very simple and sober. आ, चलिए आ जाइए, आंसर पढ़ते हैं जल्दी से और विदाउट वेस्टिंग टाइम चलते हैं। मेरे ख्याल ज्या-, आ, ज्यादातर लोगों को ये, आ, अच्छा बता दीजिए, दिख रहा है रिस्पॉन्स आपको? रिस्पॉन्स आपको दिख रहा है सबको? कुछ लोगों ने, आ, कुछ लोगों ने लगभग लगभग जो है यहां तक, आ, अगर मैं इंट्रोवर्ट मैं तब तक हूं जब तक मैं क्लास से बाहर हूं, है ना। क्लास के अंदर तो I can not afford to be introvert, है ना। लोगों ने मेरे असली कैरेक्टर भी देखा है टेलीग्राम पे, है ना। तो डू नॉट एक्सपेक्ट मी कि मैं बहुत इंट्रोवर्ट टाइप हूं, है ना। असली कैरेक्टर सबके अलग ही होते हैं और यहाँ कोई शरीफ नहीं होता। <laughs> जिसका असली कैरेक्टर है वो अलग ही होते हैं, नो वन इज शरीफ, है ना। So when someone ask me you are a शरीफ और very decent guy, I outrightly और कैटेगोरिकली रिजेक्ट that, you know. मैं कहता हूं भाई बिल्कुल ऐसा उम्मीद मत रखिए, बिल्कुल भी, ठीक है। चलिए हमारा आंसर जो है गाइज वो क्या है? वो आंसर है हमारा success is not a destination. Success एक डेस्टिनेशन नहीं है, ठीक है। It is a road under construction. ये हमारा जो है क्या है कि ये रोड अंडर कंस्ट्रक्शन है, ठीक। Success is when you break your previous milestone Success is when you break your previous milestone and achieve the new one. Like हो सकता है गाइस कि अभी आपका माइलस्टोन क्या हो, केवीएस की जॉब निकालना और आगे करना, है ना, वो सब बातें करना। तो लेकिन एक चीज समझिए, अभी जो है पर्पस, ये ध्यान रखना, अगर मैं बात करूं तो आप अपने जब प्रीवियस माइलस्टोन को ब्रेक करते हैं और नया अचीव करते हैं, वो आपके लिए सक्सेस हो सकता है। आपने केवीएस जॉब ले ली, ये नहीं कि जिंदगी सुधर गई। केवीएस की नौकरी के बाद what is the next step, that will be in a success for you. तो एक छोटी सी बात मैं बोल रहा हूं, success is not a destination, it is road under construction. यानी रेगुलर प्रोसेस है ये, कभी भी अचीव ऐसा आप बोल ही नहीं सकते कि आपने सक्सेस अचीव कर ली है, है ना, it's a regular process. Next में देखिए वो क्या बोल रहा है, for me success is not earning handsome amount of money. केवल पैसा कमाना सक्सेस नहीं है। पहले भी मैंने english में बोला था कि है ना, working merely for money shows the poverty of ambition. केवल पैसे के लिए काम करना आपकी सोच की गरीबी दिखाता है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, केवल पैसा कमाना सक्सेस नहीं है, ठीक है, it is a part of success. हाँ, विदाउट पैसा भी कुछ नहीं है, विदाउट पैसा भी कुछ नहीं है, ये ध्यान रखना। For me I want to make a difference in my career and do something which can add some value to my life professionally and personally. If today is better than yesterday in terms of financials and knowledge, that is success for me. आज आप जो भी हैं, आज आप जो भी हैं, अगर आप कल उससे बेहतर होते हैं तो गाइज मैं मानता हूं वो एक सक्सेस है, है ना। आज आपको 10 वर्ड वोकैबुलरी आता है and tomorrow you know 12 words of English language, that is a success for you. Okay, so अगर मैं बोलूं उस तरीके से आप इसको ले सकते हैं, ठीक है। Success is not a destination, it is a road under construction. ये छोटी मोटी लाइनें जो है, ठीक है, ये आप यूज कर सकते हैं। और मैं नहीं कह रहा ये टेम्पलेट रिप्लाई है, do not go for these kind of template reply. और मैं एक चीज और बात बोल दूं गाइस, कभी भी आप बोले तो पैसे को इंक्लूड करके बोले, हाँ ग्रीडी मत दिखाइए कि पैसे के लिए ही करूंगा। बट जब लोग बोलते हैं ना कि मैं सोसाइटी की सेवा करूंगा और मैं ये करूंगा, मैं वो करूंगा, मैं ये पूछता हूं यार केवीएस ज्वाइन क्यों करना चाहते हो? फ्री में काम करना है तो मैं दे देता हूं आपको। आप सबका अल्टीमेट पर्पस गवर्नमेंट जॉब का है, जो वो एक हैंडसम सैलरी आती है वो आपके अकाउंट में क्रेडिट होनी चाहिए, है ना। विदाउट पैसे के कोई काम नहीं होता, ये ध्यान रखना। So when you go with these kind of stuff, when you go with these kind of stuff, देखो मैंने नीचे वाली लाइन में क्या लिखा है, If my today is better than yesterday in terms of financials, यानी कल अगर मैं दस रुपए कमा रहा था तो आज मैं बारह रुपए कमाऊं, वो मेरी सक्सेस है, है ना। पैसे को भी ध्यान रखिए, क्योंकि पैसे के बगैर इस संसार में कुछ भी नहीं है। आप और मैं कुछ, हम सारे लोग जो है एक पर्पस के लिए जुड़ते हैं, वो है टू अर्न मनी, ठीक है। कोई और किसी का कोई पर्पस नहीं है। मेरे को नहीं लगता कोई चैरिटी करने के लिए कोई जल्दी से काम करते हैं। Everyone is working for money, but हाँ, it should not be the only reason. पैसा अकेला रीजन नहीं होना चाहिए, ये ध्यान रखना, ठीक है। पैसा अकेला रीजन नहीं होना चाहिए, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए, नजमा जी को मेरी तरफ से भी हैप्पी बर्थडे है। I have seen lot of messages, ठीक है। So happy birthday to Najma ji, ठीक है। चलिए, तो ये मेरी तरफ से रिप्लाई था। इसमें से आप जितनी भी लाइंस पिक कर सकें आप पिक कर सकते हैं। मैंने फिर बोला success is not destination, it's a road under construction. Breaking your previous milestone and achieving the new one. दस हजार वर्ड आते थे, अगले साल पंद्रह आते हैं, ये सक्सेस है, है ना। आप, आप पहले पीआरटी थे, अब पीजीटी है, ये सक्सेस है। पीजीटी थे, प्रिंसिपल है, ये सक्सेस है। प्रिंसिपल है, आप आगे जाके क्या बन गए, ब्लॉक ऑफिसर बन गए या आप हेड बन गए उसके, तो वो भी आपकी सक्सेस है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए मूव करते हैं। ये तो हमारी तरफ से था, जो एक हमारा क्वेश्चन था उसका आंसर, ठीक है। तो मुझे लगता है कि आपको थोड़ा बहुत लॉजिकल लगा होगा, ठीक है, थोड़ा बहुत आपको ये लॉजिकल लगा होगा, ये ध्यान रखिएगा। यार ईशु जी बहुत बहुत मुबारक हो अगर आपका बर्थडे ट्वेंटी फिफ्थ को था। और चलिए एक काम करते हैं, आप जल्दी से आ जाते हैं और मेरे को टेन प्रेपोजिशंस के अंदर गाइस ये ध्यान रखना, टोटल मैंने टेन प्रेपोजिशंस दी है, टेन में मेरे को लगता है आपके आठ नंबर तो आने चाहिए गाइस, ठीक है। आउट ऑफ टेन मुझे लगता है कि आपके आठ नंबर सबके आने चाहिए, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है जी। सॉरी, टेन में से मेरे को लगता है आपके आठ नंबर मुझे चाहिए। आ जाते हैं, मैंने पहली बार बहुत ही इजी रखा गाइस हमने, ठीक है, बहुत ही इजी। और देखिए गाइस, मैं बार बार आपको बोलता हूं, इंटरव्यू में कोई, मैं नहीं कह रहा मेरे वाला answer the best, but try to cover everything. When people go and say it emotionally कि बच्चों, बच्चे अगर पास हो गए तो वो मेरी सक्सेस है। ओ यार, बच्चे पास हो गए, बच्चों का करियर बन गया, आपका क्या रहा, है ना। अगर आप पीआरटी थे और पीआरटी रिटायर हो गए तो आपने सक्सेस कहां से ली, है ना। तो मेरा कहने का मतलब ग्रेजुअल वे में अपने प्रीवियस माइलस्टोन को ब्रेक करते हुए आगे चलने को हम सक्सेस बोलते हैं। चलिए आ जाते हैं, बहुत ही सिंपल है। एक्विट के साथ कौन सी प्रेपोजिशन लगाते हैं, ये आपका उसमें भी आया था यूपी टेट में। एक्विट का मतलब होता है एब्जॉल्व करना, यानी अगर मैं बात करूं तो बरी कर देना।
बरी करना है ना, ही हैज बीन एक्विटेड, और इसके साथ एक ही प्रेपोजिशन चलती है, वो कौन सी है? वो है ऑफ। एक्विट के साथ ऑफ प्रेपोजिशन चलती है। जिसको भी ऑनलाइन कोर्स परचेस करने में दिक्कत आ रही हो वो मेरे को english discussion with adhyayan mantra पे, sorry English discussion with Deepak sir पे कांटेक्ट कर सकता है। कोई प्लीज मेरा टेलीग्राम चैनल फॉरवर्ड कर दीजिए ताकि सबको वो मिल जाए, ठीक है। तो वो मुझे उस पर कांटेक्ट करिए, मैं अरेंज करा दूंगा, किसी को भी दिक्कत। तो पहला जो हमारा आंसर है गाइस वो क्या है? ऑफ। पहला हमारा आंसर क्या है? वो है ऑफ, ध्यान रखिए। और मैं देखना चाहता हूं कितने लोग टेन में से कितना स्कोरिंग कर पाते हैं। आउट ऑफ टेन आपका स्कोरिंग क्या रहता है। पहले आज मैंने बहुत इजी वाले रखे हैं, ध्यान रखिएगा। चलिए, I am annoyed dash your behaviour, I am annoyed dash your behaviour. जल्दी जल्दी आंसर बताइए आज, आज जल्दी जल्दी आंसर बताइए गाइस, और स्पीड से करते हुए चलेंगे हम, ठीक है ना, स्पीड से करते हुए चलेंगे। I am annoyed dash your behaviour. Guys अगर आप किसी पर्सन से नाराज होते हैं, एनॉय, तो वो होता है विद समवन। यानी अगर आप किसी पर्सन से नाराज हैं तो आप लिखोगे एनॉयड विद you. Person से नाराज है तो एनॉयड विद बोलेंगे। लेकिन अगर आप उसकी किसी चीज से नाराज हैं तो आप बोलेंगे एनॉयड एट समथिंग। अगर आप उसकी किसी चीज से नाराज हैं तो आप बोलेंगे एनॉयड एट समथिंग, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो अगर आप मेरे से नाराज हैं तो आप बोलेंगे I am annoyed with you, और अगर आप मेरे बिहेवियर से नाराज हैं तो आप बोलेंगे I am annoyed at your behaviour, ठीक है। तो यहां पर जो आंसर आएगा वो क्या आएगा गाइस? एट। हाँ, विद तब आता जब यहां पर पर्सन होता, ठीक है, यहां पर कोई पर्सन होता तो विद आता, ये ध्यान रखिए। तो I am annoyed at your behaviour, ये ध्यान रखिएगा। और गाइस बहुत ज्यादा पेपरों में ये दिखा है, ये ध्यान रखिएगा। एनॉयड, ये दस के दस क्वेश्चन कहीं ना कहीं प्रीवियस ईयर्स में आए हुए हैं, तो वहीं से हमने इसको पिक करा है, ध्यान रखिएगा। चलिए थर्ड क्वेश्चन पे मैं आपका स्कोर सीधा दस के बाद देखूंगा गाइस। अभी मैं बहुत ज्यादा चैट नहीं देख रहा, मेरे को लगता है कि अब हमें कम टाइम में ज्यादा काम करना है, ये ध्यान रखना, ठीक है। एक एक घंटे की क्लास हो रही है तो I am trying my level best. Phrasal भी बहुत काम आती है पुष्पा, ठीक है, ये ध्यान रखना। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं guys, third number.
I am not acquainted dash this kind of environment. Guys अगर किसी को अपनी प्रेपोजिशंस अच्छी करनी है तो उसका एक सॉल्यूशन है, वो है कि you should focus a lot on reading, क्योंकि प्रेपोजिशन को आप है ना क्रैम नहीं कर सकते गाइस, ये ध्यान रखना। प्रेपोजिशन एक ऐसी चीज है जिसको आप बहुत ज्यादा रट नहीं सकते। तो अगर आप रेगुलर एक रीडिंग करते हैं, अगर आप एक रेगुलर रीडिंग वाला प्रोसेस अपने साथ रखते हैं तो एक फ्लो बन जाता है गाइस, ठीक है। अगर मैं बोलूं एक फ्लो बन जाता है, ठीक है, तो वो थोड़ा सा हमारे लिए सही रहता है, ठीक। अगर मैं बोलूं I am not acquainted, अब देखिए यहां पर क्या होता है ना, मल्टीपल ऑप्शंस चलते हैं। अब इसमें ना गेस नहीं चलता। अब आप क्या है, थोड़ा सा आपको ये रेगुलर पता होना चाहिए, एक्वेंट का मतलब होता है किसी से फैमिलियर होना। एक्वेंट का मतलब क्या होता है गाइस, किसी से फैमिलियर होना, परिचित होना, ठीक है। तो एक्वेंट जो होता है, जैसे मैंने क्या बोला, मैं नहीं जानता यार उसे, तो I am not acquainted with him. Acquaint के साथ जो प्रेपोजिशन चलती है वो चलती है with. I am not acquainted with him. हाँ, अगर कोई बोले एकस्टम, एकस्टम के साथ जो प्रेपोजिशन चलती है वो चलती है टू। एकस्टम मतलब भी होता है किसी से जान पहचान होना। जैसे मैंने बोला यार तुम्हारी तो असम में पोस्टिंग हो गई, कैसा रहेगा? आपने बोला I am not accustom to the environment, यार मुझे बिल्कुल वहां का आइडिया नहीं है, मैं वहां के एनवायरमेंट से एकस्टम नहीं हूं। एकस्टम का मतलब क्या होता है, ठीक है, अ, अगर एकस्टम की बात करूं तो एकस्टम मतलब भी होता है परिचित होना, एकस्टम मतलब भी होता है परिचित, एक्वेंट मतलब भी होता है परिचित, है ना। बट ये ध्यान रखना, एक्वेंट जो होता है उसके साथ आप विद लगाते हो और जो एकस्टम होता है उसके साथ आप टू लगाते हो, ठीक है। I am not accustom to these environment, ठीक है। और अगर मैं बोलूं I am not acquainted with him, मैं नहीं जानता उसको, ठीक, तो ये ध्यान रखिएगा। प्रेपोजिशन हमेशा से डिफिकल्ट रहा है और वो बहुत ज्यादा मुश्किल होती है, ये मैं पक्का मानता हूं। But preposition is easy for those people guys, ठीक है। अच्छा हाँ, मनोज जी बिल्कुल आसाम से है, मेरे फ्रेंड भी हैं एक दो आसाम में, ठीक है, very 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 good area है ना, और स्पेशली सिक्किम गैंगटॉक निकल जाओ वहां से तो दैट्स आल्सो वेरी गुड। चलिए अगर मैं बोलूं यहां पर, इसमें आपको यह ध्यान रखना है कि रीडिंग जिसका अच्छा है, जिसका ओवरऑल english अच्छा है, ठीक है, एक्लेमेटाइज करना भी बोल सकते हो फरजीन, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, है ना, एक्लेमेटाइज करना, ठीक। चलिए तो यहां पर जो आंसर बनेगा गाइस, एक्वेंटेड के साथ चलता है विद, एक्वेंटेड विद, ठीक है, ये ध्यान रखिए।
प्रेपोजिशन तो देखो मैं तो सीधी बात मानता हूं, लेके बैठ जाइए 100 ब्लैंक्स, देखिए किसके 80-90 नंबर आ रहे हैं, वो प्रेपोजिशन में ठीक है, ठीक है, ये ध्यान रखना। यस साजिदा जी, मुझे पता है आप आसाम से हैं, बिल्कुल ठीक है, यस। चलिए, I am sorry I can not exceed. अब इसमें जो वर्ड आ रहे हैं ना वो भी बड़े इंपॉर्टेंट है। यस, दार्जिलिंग वाले लोग भी है, बहुत अच्छी बात है। दार्जिलिंग मैं बिल्कुल प्लान कर रहा हूं अगले साल आने का। मेरा फ्रेंड कलकत्ता में है, so we are planning from Calcutta to Darjeeling to you know Gangtok, Sikkim and all that. So next year probably I will be in Darjeeling. Okay, चलिए, I am sorry I can not exceed. I am sorry I can not exceed. Exceed का मतलब क्या होता है गाइस? यार देखो कुछ भी नहीं, बड़े आसान है ये। मैंने आज प्रेपोजिशन बहुत आसान रखी है, मुझे लगता है some of you might be you know scoring ten, uh, eight out of ten, you know बड़े आसानी से मिल जाएगा। ठीक, तो अगर पहले तो एक्सीड का मतलब देख लो। एक्सीड का मतलब होता है एक्सेप्ट करना, या अगर मैं बोलूं अग्री करना, ठीक है ना। अगर मैं एक्सीड का मतलब बोलूं तो एक्सीड का मतलब एक तरीके से अग्री कर जाना, एक्सेप्ट कर जाना, उस टाइप में आप बोल सकते हो, ठीक है ना। अग्री करना, एक्सेप्ट करना, उस टाइप में आप इसको बोल सकते हो। और एक्सीड के साथ एक ही प्रेपोजिशन चलती है, एक्सीडेड टू। और ये इस बार डी ट्रिपल एस बी में भी आया था, ये ध्यान रखिएगा। I can not exceed to your request, ठीक है। तो एक्सीड के साथ कौन सा प्रेपोजिशन चलता है गाइस? टू चलता है। एक्सीड मतलब एक्सेप्ट करना, अग्री कर जाना किसी भी बात को, ठीक। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, आ जाइए। थोड़ा सा आज स्पीड सही चल रही है। हाँ जी, बहुत प्यारा वर्ड है ये, मैंने काफी बार बता चुका हूं, ठीक है, ये काफी बार मैं बता चुका हूं, तो देखना चाह रहा हूं कि how many of you are aware of this word. और जितने भी आफ्टरनून फार्मर है वो अभी थोड़ा लेट लेंगे, they, they might take some time to join us, ठीक है। So there are few afternoon farmers who are still sleeping और probably, uh, still not able to wake up early in the morning, so there they might take some time. But please change your name as afternoon farmer if you are coming late. चलिए, you should learn it word dash word, मैं कई बार बता चुका हूं इसमें, ठीक है। अगर इसमें बात करूं तो गाइस दो तरीके से आप यूज करते हो। अगर आप यूज कर रहे हो वर्ड फॉर वर्ड, ध्यान रखना, अगर आप यूज कर रहे हो वर्ड फॉर वर्ड तो इसका मतलब होता है वर्बैटिम।
ये ध्यान रखना, वर्बैटिम। और वर्बैटिम को याद कैसे करना है? वर्बैटिम डायलॉग्स, इसको ऐसे याद कर लो, वर्बैटिम डायलॉग्स, है ना। यानी इसको आप ऐसे बोल सकते हो, as it is, as it is, ध्यान रखिए। तो अगर कोई भी आपको बोलता है ये वर्ड फॉर वर्ड कर लो, तो वर्ड फॉर वर्ड का मतलब आप उसकी क्रैमिंग कर लो, जैसा है वैसे का वैसा, जैसा है वैसे का वैसा, अगर मैं हिंदी में बोलूं तो, ठीक है। तो अगर कोई आपको बोल रहा है word for word you have to do it, so guys as it is कर लीजिए, जैसा मैं बोल रहा हूं, कोई क्वेश्चनिंग नहीं, कोई फर्दर डिस्कशन नहीं। मैंने आपको बोला ए फॉर एप्पल, तो ए फॉर एप्पल ही याद करो, ए फॉर एरोप्लेन नहीं मानूँगा मैं। जैसे अगर आपने बोला ए फॉर एप्पल, आपने बोल दिया ए फॉर एरोप्लेन, मैं बोलता हूं ना डी फॉर दिल्ली, आपने बोला डी फॉर दीपक, मैंने कहा नो डी फॉर दिल्ली, तो डी फॉर दिल्ली आपको मैं वर्बेटिम याद करा रहा हूं, वर्ड फॉर वर्ड याद करा रहा हूं, ठीक है। बट अगर आपके पास ये होता है वर्ड बाय वर्ड, तो वर्ड बाय, हाँ रोट लर्निंग बोल सकते हो, रोट की स्पेलिंग थोड़ी गलत लिखी है आपने, लेकिन ठीक है, रोट लर्निंग बोल सकते हो, आर ओ टी रोट। और गाइस वर्ड बाय वर्ड होता है, जैसे मैं क्या कह रहा हूं, आप इसको वर्ड बाय वर्ड पढ़ के साइन करना ठीक से। वर्ड बाय वर्ड होता है जब आप किसी चीज की रीडिंग करते हो और आप एक एक शब्द पढ़ते हो, एक एक शब्द को पढ़ना उस टाइप में आप बोल सकते हो। जैसे मैंने क्या बोला यार, कल मैंने कॉन्ट्रैक्ट साइन करा, पूरा वर्ड बाय वर्ड पढ़ लिया था। वर्ड बाय वर्ड का मतलब as it is, sorry word by word का मतलब होता है जब आप रीडिंग करते हो। Please sign a contract after reading word by word, यानी एक एक शब्द पढ़ो तब कहीं साइन करना। और वर्ड फॉर वर्ड का मतलब होता है क्या, ठीक है, as it is. And I am, I am really really surprise that people focus so much on word for word kind of reading, ठीक है। नीरज अभी लिटरेचर पे यार मैं कुछ प्रॉमिस नहीं कर सकता, झूठ मैं आपको बोलूँगा नहीं, ठीक है, फॉल्स प्रॉमिसेस मैं दूँगा नहीं, लिटरेचर पे अभी मैं कुछ कह नहीं सकता हूँ, ठीक है, बट काम मैं कर रहा हूँ उस पे, जैसे ही होगा कुछ आपको मेरी तरफ से मिलेगा जरूर। चलिए, तो वर्ड बाय वर्ड और वर्ड फॉर वर्ड में फर्क है। Word for word is only for reading, ठीक है, वर्ड फॉर वर्ड फॉर रीडिंग। और अगर मैं बात करूँ आ, क्या नाम है आपका, वर्ड बाय वर्ड होता है reading, word for word as it is. English में कोई वर्ड ये लाइन नहीं होती वर्ड टू वर्ड, ये बोलना बंद कर दीजिए, ध्यान रखना।
वर्ड टू वर्ड होती नहीं है, ये लाइन को आप बोलना बंद कर दीजिए, ठीक है। किसका अम-, अमितेश जी क्या रिप्लाई करना है आपको, मैं समझा नहीं, मैंने पढ़ा नहीं, रिप्लाई पूछ लीजिए क्या करना है, है ना, तो मुझे आइडिया हो जाएगा। जिसको भी पेड कोर्स लेने में english का दिक्कत आ रही हो, प्लीज कॉल adhyayan mantra और they can approach me on Telegram, I can reply to them, I can help them out. मैं उनका नंबर ले लेता हूं और उनको कॉल अरेंज करा देता हूं, ठीक है ना। तो आप simply you can send me your number और एनी अदर स्टफ, ठीक है, तो आप उस पर मुझे भेज सकते हैं, आ, वर्ड टू वर्ड। चलिए आ, आ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे। पेड बैच अमितेश जी लीजिए, कहां पर आपको मिलेगा? adhyayan mantra की साइट पे जाके लिंक्स अवेलेबल है, ठीक है, वहां से आप ले लीजिए, नहीं तो टेलीग्राम पे मुझे अप्रोच कर लीजिए, नहीं तो कोई मेरे भाई बंधु इनको हेल्प कर दीजिए, ठीक है। चलिए आ जाइए जल्दी से। और रजिस्ट्रेशन नहीं हो रहा तो अमितेश मैंने बोला ना, आप मेरे को टेलीग्राम पे मैसेज कर दीजिए, english discussion with Deepak sir पे मुझे मैसेज कर दीजिए, ठीक है, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा, उस पे काम कर लेंगे। चलिए आ जाइए वर्ड, तो यहां पर हमारा आंसर जो आना था वो आना था वर्ड फॉर वर्ड, ठीक है। यहां पर आंसर जो आना था वो क्या आना था, वर्ड फॉर वर्ड, ये प्लीज याद रखिएगा, ठीक। तो वर्ड फॉर वर्ड मैंने कई पेपरों में भी देखा है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। जिसको यार मैं बार बार बोल रहा हूं, देखिए रिपीट नहीं कर रहा, जिसको भी दिक्कत आ रही हो वो मुझे टेलीग्राम पे एक मैसेज ड्रॉप कर दीजिए, मैं उनको अप्रोच करके हेल्प कर दूंगा। लिटरेचर का मेरा कोई कोर्स ना अभी आना है और ना आएगा, मैं पहले क्लियर करता हूं, ठीक है ना। तो लिटरेचर पे मेरे से अभी को, हाँ यूट्यूब वीडियो शायद आ जाए एक, ओ, मतलब पेड कोर्स नहीं आएगा गाइस, है ना। लिटरेचर का पेड कोर्स मेरी तरफ से नहीं आएगा, आप मेरे पे भरोसा मत रखिएगा उस चीज पर, मैं पहले क्लियर कर रहा हूं, है ना। कल को ऐसा ना हो आप कहें कि यार आप टाल रहे थे, टाल रहे थे और मैंने कहीं लिया नहीं। जहां पे भी आपको बेस्ट लगता है, हमारे तिवारी सर का भी इधर है और है, तो वो आप लीजिए। मेरा फिलहाल कोई लिटरेचर का कोर्स नहीं आएगा, ये मैंने क्लियर कर दिया, ठीक है। हाँ, I transform this class into English now, okay, आ जाइए। चलिए, right now the complete focus is on the TAT, ठीक है, KVS and all these kind of stuff, ठीक है। हाँ, but the kind of batch that I am giving, that is going to be a very very lucrative one. Half an hour complete हो गया, now people are demanding that I should work on more on the English to English class, right. So now guys, next question is, he was charged dash murder of his neighbour. तो गाइस एक चीज ध्यान रखना, अगर आपके पास वर्ड आता है एक्यूज्ड तो हम बोलते हैं एक्यूज्ड ऑफ मर्डर, लेकिन अगर हमारे पास वर्ड आता है चार्ज्ड तो हम बोलते हैं चार्ज्ड विद मर्डर।
ठीक है, ये ध्यान रखना। ये भी आपका के उसमें यूपी में आया हुआ है एक्यूज्ड ऑफ मर्डर। तो अगर आपके पास एक्यूज्ड वर्ड आता है तो हम और लगाते हैं, ठीक है। अगर आपके पास एक्यूज्ड वर्ड आता है तो हम ओ ऑफ लगा, लगाते हैं, लेकिन अगर चार्ज आता है तो चार्ज्ड विद मर्डर होता है, एक्यूज्ड ऑफ मर्डर होता है। तो ये ध्यान रखना। यहां पर आंसर हमारा क्या आएगा, बी फॉर बॉम्बे। चलिए will be moving to the next question. So the next question is, हाँ, पोल्यूशन इज डैश मैनेस होता, इसको पहले तो pronunciation, make sure guys you know the pronunciation of this word menace, है ना। इसको अगर मैं बोलूं तो मेनेस, मेनेस का मतलब होता है थ्रेट, प्रॉब्लम, धमकी, right. It is a threat, problem. और अगर मैं बोलूं तो धमकी टाइप में, जिसको हिंदी में we can use the you know the menace. Menace मतलब I am receiving lot of menaces from the local gundas, ठीक है। I am receiving lot of menaces from the local gundas. Lucrative का मतलब होता है बहुत ही ज्यादा जो लाभदायक होता है। Lucrative is something which is very very useful, ठीक है। चलिए, pollution is menace dash to our health. This was again in D triple S B in the recent time, ठीक है। This was a part of D triple S B. तो मैनेस के साथ एक फिक्स प्रेपोजिशन चलती है and that is to. Menace to public health. Menace against नहीं होता, मैनेस फॉर नहीं होता, इट इज मैनेस टू, ठीक है। अगर कोई चीज किसी के, अगर हर हेल्थ के लिए मैनेस के साथ fix preposition to, menace against नहीं होता है, ठीक है ना। मैनेस अगेंस्ट नहीं होता, menace to. Menace to public health मतलब पब्लिक हेल्थ के लिए ये एक मैनेस है। मैनेस मतलब धमकी है, थ्रेट है, प्रॉब्लम है। तो एक फिक्स प्रेपोजिशन है गाइस, इसमें अगेंस्ट नहीं आएगा, ध्यान रखना। चलिए नेक्स्ट पे आ जाते हैं जल्दी से। और गाइस प्रेपोजिशन में एक यही इशू है that we sometime become completely helpless, है ना, क्योंकि मल्टीपल प्रेपोजिशंस लुक्स गुड। कई बार you will find the multiple preposition you know like giving you the correct reply, but there will always be one answer and sometime you have to go with that. और उसमें क्या होता है guys, these are the fixed preposition, so we are also become some, sometime the helpless kind of a guy, जहां पे we can not help you out in this. चलिए the 8 number is put up with का मीनिंग बताइए। Put up with, what do we mean by put up with? So put up with guys, put up with का मतलब होता है, मैंने बोला यार please please do not send message again and again and again, I can not put up with your you know like the insolence in the class. Put up with मतलब होता है किसी भी चीज को टॉलरेट करना, झेलना, ठीक है। Put up with means tolerate करना, झेलना, जिसको आप बोल सकते हो एंड्योर करना, जिसको आप बोल सकते हो सहना। हिंदी में what do you call it as? सहना। Okay, so put up with means when I we cannot tolerate anything, तो that is called put up with. I cannot put up with this sort of behavior in the class. मैं इस तरह का बिहेवियर बर्दाश्त नहीं कर सकता। You can also call it as bear, सहना, राइट? सो यहां पर अगर मैं बोलूं तो हमारा आंसर क्या आएगा? एंड्योर। एंड्योर मतलब किसी भी चीज को बेयर करना, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए, पुट अप विद भी आपका केवीएस के अंदर ही कहीं पे था, ठीक है। मैरी के साथ की प्रेपोजिशंस बतानी पड़ेगी आपको, थोड़ा टाइम दीजिए। चलिए, एग्ड ऑन, ये मैंने पहले भी बताया था। What egged on you to become a social worker? What egged on you to choose KVS? What egged on you to become a teacher? What egged on you to become do something in your life? जैसे मेरे को आप बोलो यार what egged on you to become faculty of English language, so मैं बोलूंगा my love for English language egged on me to, to move to this faculty kind of stuff. Insolence मतलब होता है बदतमीजी या रूडनेस, ठीक है। इंसोलेंट बिहेवियर यानी बदतमीजी वाला या रूड वाला, ठीक है। ब्रूक किसी ने वर्ड लिखा है, बहुत अच्छा वर्ड है। I can not brook any further criticism. Brook मतलब भी होता है झेलना, ठीक। चलिए गाइस, तो यहां पे मैंने बोला what egged on you to become a teacher, what egged on you to become you know और choosing KVS, what egged on you to choose that particular profession. So egged on का मतलब होता है किसी को परसुएड करना या पुश करना, परसुएड करना, पुश करना, ठीक है ना। और अगर मैं यहां पर बोलूं तो यहां पर आंसर आ सकता है, you can call it as urge करना, ठीक है। So here you can mark the answer as urge करना। What egged on you to become a social worker, तो किस चीज ने आपको एग्ड ऑन करा to become the social worker. ऐसे लाइंस में याद कर लीजिए ना, what egged on you to become a social worker, या what egged on you to become a teacher, what egged on you to become a politician, right? So we can call it like this. चलिए नेक्स्ट पे मूव करते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन है and I want to see how much you score today, how much you score today. We should not be blind dash the fault of our children. We should not be, yes Farzeen, अच्छे वर्ड लिखे आपने, urge, inclination, you know, persuade, compel करना बोल सकते हो, right? Guys, this is the way to learn. मैं बार बार बोल चुका हूं, do not go for shortcuts in your life. Do not look for those things which are, you know, the very very easy stuff. Guys, nothing is easy, nothing is easy, ध्यान रखना. So if you guys are looking for the easy stuff in your life and someone is telling you कि एक घंटे में 100 prepositions करा देता हूं, I don't believe so that is gonna help you out at all.
थोड़ा थोड़ा करके रेगुलर प्रैक्टिस में रखिए, थोड़ा वोकैब करिए, थोड़ा ऐड करिए। 1 year will be enough to clear any of the exam. Reading is indispensable, ये ध्यान रखना, मैं बार बार लिखता हूं, रीडिंग इज इंडिस्पेंसिबल। आपको नहीं पता होगा, मॉर्निंग में 6:30 उठा था, सेवन ओ क्लॉक से 7:30 तक मैं हाफ एन आवर रीडिंग कराया, है ना। जसवंत सिंह एक्सपायर कर गए हैं, बीजेपी स्टॉलवर्ट थे, उनके ऊपर एडिटोरियल आया हुआ इंडियन एक्सप्रेस में। I read that complete editorial. तो उसमें वो आपका जो है क्या नाम है, बीजेपी के बड़े क्लोज एक नाम थे, मैं नाम भूल रहा हूं उनका, वो बहुत अच्छे राइटर भी है। So he wrote that article and he was criticising the current you know BJP as compare to the BJP of Vajpayee, and there was a contrast which was happening in that, and read that article. Very very important guys. आधे घंटे दिन में कभी भी मौका मिले, लगा है खाली बैठे हैं यार, न्यूज़पेपर का आधा घंटा उठा के लगा दीजिए। रीडिंग इज इंडिस्पेंसिबल। अदरवाइज आप रट कर अगर लैंग्वेज समझते हैं तो गाइस फिर तो फार क्राई है, आप रट कर मत समझिए लैंग्वेज को। चलिए यहां पर जो वो बोल रहा है, हमें बच्चों के फॉल्ट्स को लेके ब्लाइंड नहीं होना चाहिए, ठीक है। So blind is something guys, यहां पर अगर मैं बोलूं एक english में है हमारे पास, अगर कोई एक आंख से नहीं देख पाता तो हम बोलते हैं ब्लाइंड इन वन आई, है ना। अगर मानिए कोई एक आंख से नहीं देख पाता तो we normally call it as blind in one eye. लेकिन अगर मैं बोलूं यार तुम उस पर ध्यान ही नहीं दे रहे, तो मैंने बोला blind to, blind to his children's fault, तो उसमें आप बोल सकते हो blind to his children's fault या कुछ। ब्लाइंड टू का मतलब होता है not to pay attention. Blind to का मतलब like you can call it as not to pay attention, ध्यान ना देना। Not to pay attention you can call it as ध्यान ना देना, ठीक है ना। We should never be blind to what our children are doing, है ना। We should never be blind to what our children are doing. Keep a close eye. आजकल ये फोन जो है ना, that connect your children to the outer world, and the outer world is not very good, है ना। So when they are exposed to the outer world, they are, they are not dealing with very good people. There are a lot of allurement, there are a lot of problems, है ना। So make sure you take care of your kids. You should not be blind to what your children are doing. उनकी सर्च हिस्ट्री देखिए, उनका proper keep a close eye on them, है ना। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, ये ध्यान रखिए। चलिए, share your score out of 10, share your score out of 10 guys. कितना स्कोर है? If you, if you are scoring 6 और 7, I believe you are a good audience. अगर आपका स्कोर ये है, so you are a good audience, there is no problem at all, ठीक है। 7 8 अप्रॉक्स स्कोर है, 6 है, so I believe so you know you are going good, there is no problem at all, okay. चलिए, वेरी गुड यार। If you are scoring 9 8, it means you already have gone through with Very good if someone score 10 out of 10, very nice, ठीक है, no problem. 9 6 4 is not acceptable, 4 is not acceptable. जिसका 4 स्कोर है ऐसा नहीं वो प्रेपोजिशन में वीक है guys, he might not have done reading in his life, है ना। Important to go with reading, important to go with reading regular basis पे। रिक्वेस्ट टू एवरीवन पिकअप, है ना, हाफ और कॉन्क्रीट रीडिंग। ऐसा नहीं कोई आपको रीडिंग करा रहा है किस पे, यूट्यूब पे, आप अपने आप बैठकर करिए, है ना। हाफ एन आवर का reading you all have to do sitting at your home by going with the editorial और the normal newspaper, whatever you feel like, है ना। So please try to understand, reading is indispensable. आ जाते हैं गाइस, कुछ वोकैबुलरीज भी है हमारे पास 3-4 वर्ड का, और देख लेते हैं हमारे पास वोकैब में क्या है। कुछ हद तक हम पुराने वर्ड भी लाएँगे, नए भी लाएँगे। चलिए, पेक्यूलियर, क्वर्की, क्वेंट और क्वियर, मैं इसके एक सिनोनिम और लिख देता हूँ बिजार। चलिए मैं इसका और सिनोनिम लिख देता हूँ आउटलैंडिश। लीजिए, चलिए give me the answer guys, give me the answer, share your answer with me. Anandita, if you are scoring 4, this is danger situation, okay? So I want you to score more in that. हाँ यार, सेशन को बिना बोले लाइक किया करें और please spread it to other people who wants to have great understanding of English language. और I strongly believe if you get connected with me for 3 months only, you will see the difference in your life and there is not any iota of doubt about it. चलिए, बड़ा पेक्यूलियर प्रॉब्लम निकल के आया ये कोरोना वायरस जो है। Corona virus seems to be a peculiar problem guys, बहुत ही दुनिया से अजीब गरीब प्रॉब्लम निकली यार ये, कभी सोचा ही नहीं था that in 2020 will be sitting at home, the entire you know India will be closed, है ना, the quarantine word, the lockdown word, which are completely new. We heard it prior, we heard it you know like the beforehand, but, uh, मेरे को लगता है but this was something you know, I am reading NCERT, वो कहीं से भी रीडिंग करिए यार, मुझे लगता है that is enough, कहीं से भी, but you should read English language. चलिए गाइस, तो अगर कोई भी पेक्यूलियर प्रॉब्लम है, कोई भी बिजार डिसीजन है, कोई भी ऐसी क्वर्की, कोई आपने सुना होगा क्वीर फिश है। क्वीर फिश कौन होते हैं? english में एक लाइन होती है क्वीर फिश। क्वीर फिश का मतलब होता है अस्थिर व्यक्ति, जिसका यही नहीं पता वो आज क्या करेगा कल क्या करेगा। तो मैंने बोला he is a queer fish, do not believe on him, है ना, he is a queer fish, do not believe on him. तो यहां पर आंसर आएगा क्या इसका? वियर्ड, बहुत ही अजीबो गरीब। So she has the most peculiar ideas, peculiar ideas. और गाइस जिनके आइडियाज पेक्यूलियर्स हैं, है ना, हाँ जी ये सिनोनिम्स हैं गाइस, ये इसके सिनोनिम्स हैं, ठीक है, these all are 4 synonyms. मैंने बिजार और आउटलैंडिश भी लिख दिया था, ठीक है। All reading is sufficient for learning English. Reading can be 50%. 50% can give you reading. Your behavior is so wired, नहीं weird और peculiar. चलिए, चलिए आते हैं जल्दी से गाइस। पेक्यूलियर प्रॉब्लम मींस बहुत ही अजीबोगरीब प्रॉब्लम। ग्लूमी मतलब सैड होता है, डिजेक्टेड मतलब भी सैड होता है, ठीक है, वो धीरे धीरे हम देख लेंगे, बट पेक्यूलियर प्रॉब्लम याद रखिएगा। बहुत ही क्वर्की बिहेवियर है उसका, बड़ा क्विंट बिहेवियर है, बड़ा ही क्वीर फिश की तरह बिहेव करता है। मैं कह रहा हूं बहुत बिजार फैशन करता है। आप जानते होंगे मैं हमेशा रणवीर सिंह का नाम लेता हूं, the, you know, the like the husband of Deepika Padukone, he is known for his bizarre fashion. Bizarre fashion मतलब कुछ भी पहन के कहीं भी चला जाता है, ठीक है। So he is known for his bizarre fashion. किसी ने यहाँ पे असेंट्रिक वर्ड भी लिखा था। असेंट्रिक थोड़ा सनकी टाइप में होते हैं, but synonyms can be treated, ठीक है। चलिए आप रेगुलर के एफर्ट मारिए यार, बिल्कुल सब चेंज हो जाएगा। चलिए कास्टिंग एस्पर्शन, बहुत प्यारा वर्ड है, आजकल बहुत चल रहा है न्यूज़पेपर में। कास्टिंग एस्पर्शन बहुत प्यारा वर्ड है, देखते हैं कितने लोग इसका सही जवाब दे पाते हैं। Let's see. देखो श्वेता, रीडिंग कहीं से भी करिए, you read NCERT, you read any other stuff, है ना, but read only those stuff which you can read without the help of dictionary. Guys, we should never read those stuff where we are getting so much of vocabulary, है ना, क्योंकि फिर वो आप रीड नहीं कर पाओगे, आप वोकैब ही कलेक्ट करते रहोगे, ठीक। So I would suggest you read only those stuff that you can read without the help of dictionary, और एक आध दो वर्ड आए तो that you can refer to dictionary. But ऐसा नहीं है एक आर्टिकल पढ़ने चले 20 वर्ड नहीं आते थे, तो गाइज उस रीडिंग को मैं रीडिंग नहीं मानता, that's a vocabulary collection. So reading has to be only from that area where you can, you know, और एक अपने लेवल पे रीडिंग करिए। चलिए देखिए कास्टिंग एस्पर्शन, एस्पर्स होता है किसी की इमेज को खराब करना, है ना, एस्पर्स मतलब होता है किसी की इमेज को खराब करना। Now these days people are casting aspersion on Bollywood. ऐसे लग रहा है जिन लोगों को वो इतना प्यार करते थे और उनके जैसा बनना चाहते थे, they were emulating them, they were, you know, like wanted to have the same lifestyle, तो मुझे लगता है आज उनसे वो नफरत करते हैं, ठीक है। Now they are casting aspersion, Deepika भाई ड्रग्स लेती है, वो ड्रग्स लेते हैं। तो गाइस कास्टिंग एस्पर्शन का मतलब होता है जब आप किसी को बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज कर रहे हो और उसके ऊपर आरोप पे आरोप लगा रहे हो, ठीक है। तो एक तो होता है देखो, अगर मैं बोलूं क्रिटिकल रिमार्क्स मतलब क्रिटिसाइज करना, ठीक है। एक होता है left handed compliments. Left handed compliments होता है कि जब आपको लग रहा हो कि आपकी अच्छाई हो रही है, but people are actually doing your you know criticism. जैसे लेफ्ट हैंडेड कॉम्प्लीमेंट मतलब आज तो लग रहा है सारे पढ़े लिखे लोग आए हैं, मैंने आपको लेफ्ट हैंडेड कॉम्प्लीमेंट मार दिया। इसका मतलब मेरा, मेरा मतलब पहले क्या थॉट था कि अब कोई पढ़ा लिखा नहीं था। मैंने कहा आज तो सब पढ़े लिखे लोग लग रहे हैं, 10 में से 10, 10 में से 10। It means I have not you know praised you, I have given you a left handed compliment. Left handed compliment means, uh, अच्छाई के रूप में बुराई देना, ठीक है, अच्छाई के रूप में बुराई देना is called the left handed compliment, right, ये ध्यान रखना। तो यहां पर एक्चुअल में एक स्लेंडर वर्ड होता है गाइस। स्लेंडर मतलब होता है किसी को क्या करना। अगर मैं बोलूं स्लेंडरिंग दी रेपुटेशन मतलब किसी की रेपुटेशन को डिमीन करना। अगर किसी की रेपुटेशन को आप डिमीन कर रहे हो, नीचा दिखा रहे हो, तो हम english में बोलते हैं स्लेंडरिंग हिज रेपुटेशन, ठीक है, स्लेंडरिंग हिज रेपुटेशन। तो कास्टिंग एस्पर्शन मतलब क्या है? और entire media is casting aspersion on entire Bollywood. Derogatory remarks देना, यह सही है बिल्कुल, ठीक है। मखमल का जूता लपेटना, ये आपका ये होगा, क्या नाम है आपका, लेफ्ट हैंडेड कॉम्प्लीमेंट, ठीक है। सो यहां पर मैं बोलूंगा डिफेम करना, डेरोगेटरी रिमार्क्स करना, डिमीन करना, टॉन्ट करना, तो ये आपका जो आंसर आएगा वो आएगा passing slanderous remarks. Passing slanderous remarks का मतलब होता है गाइस, जब आप किसी को मतलब इल्जाम लगाते हो और कई बार वो इल्जाम सही नहीं होते, तो स्लैंडरिंग दी रेपुटेशन, बी लिटिल करना, विलीफाई करना, डेरोगेटरी रिमार्क्स यूज करना। यार यहां पे बहुत एजुकेटेड लोग दिख रहे हैं मुझे, बड़े शानदार वर्ड यूज करते हैं। विलीफाई करना इतना आसान नहीं है यूज करना। विलीफाई मींस क्रांति जिंदा रहे। भाई ये क्या वर्ड पूछते हो यार करण भाई, पता नहीं, ऐसे मैं कभी english पढ़ता नहीं, इस, इस वर्ड की पूरा ट्रांसलेशन बताओ। अगर मैं बोलूं तो passing slanderous remarks means when you are criticising someone, satire use कर रहे हो, बी लिटिल यूज, बी लिटिल कर रहे हो, विलीफाई कर रहे हो, विट्यूपरेट कर रहे हो, उस टाइप में आप बोल सकते हो, right. Abhishek, I have never forgotten your name brother, ठीक है, हाँ, ऐसा मत कहो, ठीक है। चलिए आ जाइए 13 number, canard. The widespread canard that every lawyer is dishonest. No, I have not given, I, it is not my nature to give you left-handed compliment. It is not in my nature to give left-handed compliment. हाँ, I can directly criticize you for some reasons, but it is not at all in my nature to give you left-handed compliment. मुझे लगता है जो लोग मेहनत कर रहे हैं, सिंसियरली कर रहे हैं, they are gonna reach to their destination. और जो टाइम पास करते हैं वो जिंदगी भर उनका टाइम पास ही होता रहता है। चलिए, कैनार्ड का मतलब क्या होता है? बहुत फेमस है भाई canard. There is a widespread canard that every lawyer is dishonest. Canard को आप एक तरीके से ये भी बोल सकते हो, Rumour, hearsay, है ना। तो यहां पर अगर मैं देखूं गाइस, ट्रू स्टोरी तो हो ही नहीं सकता, ठीक है। कैंडिड मतलब होता है बिल्कुल ट्रू, एकदम सच्चा खरा, है ना। ह्यूमरस भी नहीं हो सकता, ह्यूमरस तो होती है मजाकिया, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या आएगा? अ फैब्रिकेटेड स्टोरी, जो मतलब बनाई गई है बट दैट इज नॉट रियल, ठीक है। There is a widespread canard that all lawyers are dishonest, there is a widespread canard that all politicians are mendacious. एक कैनार्ड है गाइस कि सारे पॉलिटिशियन क्या है, मेंडेशियस है। तो गाइस ये जो आपको बिजली पानी ये जो मिल रहा है, ठीक है, ये कौन दे रहे हैं? यही तो दे रहे हैं, है ना। सो, मैं नहीं मान रहा बहुत अच्छा काम पॉलिटिशियंस करते हैं, but at least they are doing something, है ना। The country still moving on, still going in direction. So मुझे लगता है कुछ पॉलिटिशियन तो अच्छे भी होते हैं। So there is a widespread canard that all politician are mendacious, थोड़ा सा गलत है, ठीक है। तो फैब्रिकेटेड फॉल्स स्टोरी हेयर से कुक्ड अप, है ना, कुक्ड अप स्टोरी बोल सकते हैं। Very nice, very very nice guys. तो हमने दो तीन वर्ड देख लिए थोड़े बहुत, और बहुत जरूरी वर्ड है, कोई दिक्कत नहीं है। कैनार्ड का मतलब र्यूमर भी बोल सकते हो, हेयर से भी बोल सकते हो, कुक्ड अप स्टोरी बोल सकते हो, मन गढ़ंत बोल सकते हो। तो फैब्रिकेटेड वन, है ना, फैब्रिकेटेड वन कौन सी होती है? अपने आप जो बनाई हुई स्टोरी होती है। There is no reality, there is no no like to speak lie बोल सकते हो। Canard is a fabricate story. Fabricated मतलब होता है जो मनगढ़ंत कहानियां बनाई जाती है, राइट। फैब्रिकेशन कर रहे हो, आपको झूठ बोलना है ना, you are fabricating a story. आज आप लेट हो गए, घर में नौ बज गए, अब घर जाके जो स्टोरी फैब्रिकेट होगी, आपको पता है आज इंस्टीट्यूट में क्या हो गया, ये हो गया, वो हो गया, इधर हो गया, उधर हो गया। Now you started fabricating the story. Fabricate करना मतलब मनगढ़ंत कहानियां बनाना, उसको बोल सकते हो। कैंडिड स्टेटमेंट वो होती है जो बिल्कुल ट्रू स्टेटमेंट होती है, बिल्कुल सच्ची और खरी होती है। चलिए, किसी ने इम्प्लाउजिबल भी लिखा है, that is also very good, ठीक है। कैंडिड मैंने बताया ना, कैंडिड पिक्स होती है, कैंडिड स्टेटमेंट्स होती हैं। कैंडिड मतलब the very very you know true statement. I can give you candid reply, I can give you candid reply, ठीक है। कैंडिड मतलब बिल्कुल ट्रू। चलिए गाइस, मैंने ज्यादा वर्ड आज नहीं रखे हैं और नेक्स्ट पे मूव करता हूं। एक हमने हर बार कहा था कि एक हम स्टोरी वो क्या कहते हैं, एक प्रोवर्ब रखेंगे। एक हर बार एक हम प्रोवर्ब, एक कहानी जो हम रेगुलर में लोगों को we can use to impress people, है ना, we can use to impress people. Last time we did, I believe last time हमने कौन सा करा था बताइए जरा। Can somebody share what was the you know the proverb in the last time? I don't remember exactly. Last time we did us, you know, like a proverb which I exactly don't remember. Can you share?
Some people are used to fabricate. Sharkar student always give canard story. Yes. देखो लाइंस लिखो बस ऐसे ही, कैनार्ड कई लोग बड़ा अच्छा लिखते हैं, कई लोग उसका खिचड़ी भी बना देते हैं, बट ठीक है, again I would say that's good. Cock and bull story, very nice. चलिए लास्ट टाइम हमने कौन सी प्रोवर्ब यूज करी थी guys? Rolling stone gather no moss, right, है ना, लुढ़कने वाले पत्थर पे काई नहीं जमती। अब देखिए गाइस, मैं हमेशा से बोलता हूं, don't tell your problem to others, 80% don't care, 20% are happy if you have them. अपनी कहानियां दूसरों को मत बताओ, 80% लोगों को परवाह नहीं और 20% लोग बड़े खुश होते हैं कि आपके पास प्रॉब्लम है, है ना। तो मैं हमेशा से कहता हूं guys, only the wearer knows where the shoe pinches. सिर्फ जूते पहनने वाले को पता है कि जूता कहां काटता है। अगर आपने पहना हुआ है तो मुझे थोड़ी पता लगेगा। So nobody knows about your problem, you are the only one who knows about your problem. So wearer knows where the shoe pinches मेरी बड़ी फेवरेट स्टेटमेंट है जब मैं किसी को भी बोलता हूं। वो कहता है यार क्यों दुखी होता है, लाइफ बड़ी अच्छी है, ये है वो है। मैं बड़ी बड़ी बातें नहीं करता गाइज, हर किसी की लाइफ में प्रॉब्लम है। Sometime you can cure those problem, sometime you know you might not do anything with those problem. So मेरा मानना है the wearer knows where the shoe pinches, जूता पहनने वाला ही जानता है कि जूता कहां काटता है। तो दूसरों की प्रॉब्लम का एक तो मजाक मत उड़ाइए कभी, और do not make fun of anyone. उसको पता है कि उसका एक्चुअल प्रॉब्लम क्या है और how to deal with this. मैं अपने यहां पर खड़ा होकर तो बड़ी बड़ी मोटिवेशनल बातें कर दूंगा, but I don't know about your situation. तो गाइस बड़ी अच्छी प्रोवर्ब है, we all can use this proverb. जूता पहनने वाला ही जानता है जूता कहां काटता है, ठीक है, जूता पहनने वाला ही जानता है जूता कहां काटता है, ठीक है। The way जिसका दुख होता है वही जानता है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए लास्ट हमारा आज का क्वेश्चन है गाइस, और जो हमारा मेरे को लगता है कि यहां पर सारे लोग अटकते हैं, और I want to see your reply, I want to see your reply in the comment section, and I want you guys to tell me what would be your strengths and what would be your weaknesses. Okay, and this is one area guys which is, I believe, you know, a lot of people are facing problem, they are still not able to answer this question, and this requires a little bit practice from your side. Okay, this requires a little bit practice from your side. So I want you guys to share your strength and weakness with me. तो जरा बताइएगा कि आपकी स्ट्रेंथ्स क्या है, वीकनेस क्या है, according to your interview, which you can probably discuss with your interviewers. Okay, so SWOT को क्या करेंगे? SWOT analyze, strength, weakness, ठीक है, opportunity and threats.
SWOT analysis क्या होता है गाइस? SWOT का मतलब होता है स्ट्रेंथ, वीकनेस, अपॉर्चुनिटी और थ्रेट्स, आई थिंक, है ना, अगर if I am saying it right. So I want you guys to share your strength, और एटलीस्ट मैं चाहूंगा 3 से 4 आप स्ट्रेंथ बताएं और 2 से 3, 2 से 4 तक मेरे को you have to tell me the weakness. Okay, so I want you guys, my weaknesses are my strength. ये तो बिल्कुल जचा नहीं मुझे answer, I didn't like this at all. और guys make sure that we are not emotional. I will tell you to, uh, like the tomorrow session what could be the eliminators. Eliminator समझते हो गाइस? english में बोलते हैं यार ये तो एलिमिनेटर था। एलिमिनेटर मतलब sometime you give the answers जिसके तुरंत बाद आपको एक बार आवाज आती है ठीक है we will talk to you, you can leave now. तो आपने इंटरव्यू में कुछ ऐसी बात बोल दी जहां पर आपको उसी टाइम वहां पे आउटराइट रिजेक्शन आ गया, ठीक है। ये अच्छा, ज्यादातर लोग कोशिश करिएगा कि आंसर मेरे को दें, they should share in the comment section of your क्या नाम है इसका, यूट्यूब, है ना। Instead of giving on Telegram, you can also share on Telegram, but हाँ I won't be able to see all the answers on Telegram, है ना। कई बार हो जाता है पूरा नहीं देख पाते। यार नजमा ये, ये क्या, smiling is my strength, this will not work, है ना। You just go and keep on smiling in interview and if they give you job मैं फिर मान जाऊंगा। तो guys please be, don't be emotional when you are discussing your strength. अब देखिए जैसे वाटिका ने एक आप मेरे को यहां पर बताया मेरी वीकनेस है कि मैं इमोशनल हूं। गाइज एलिमिनेटर साबित होती हैं ये। Eliminator means you will be kicked out of interview if you say like this. So I want you guys to be professional when you are dealing with the strength and weakness. So मैं चाहूंगा कि आप अपनी स्ट्रेंथ और वीकनेस को एक प्रोफेशनल वे में बताएं instead of you know saying it in you know like the emotional way. Trust is my weakness, चलो ठीक है, you can say it like this. तो गाइज एक चीज देखते हैं कि how much you can improvise, how much you can go with this. This is a small session from my side. चलिए तो this is all from my side for today. I hope you enjoyed the session. मिलते हैं कल दोबारा। I will be sharing a reply for the strength and weakness and will be coming out with 15 more questions regarding this. Okay, so just keep on learning, keep on working on it. जितना भी वोकैब है वो सारा देखिए english के लिए यार एसपी बख्शी आप ले सकते हैं, मैं बार-बार बोलता हूँ एसपी बख्शी एक अच्छी बुक है, english के लिए लेना चाहते हैं तो। चलिए, तो I really want you guys to share your weakness and strength. This is all from my side. Thank you so much. आज इतना ही हम कर रहे हैं गाइस, बाय बाय। चलिए।
चलिए, और दोबारा मैं बता देता हूं यार, अगर किसी को भी कोर्स से रिलेटेड कोई दिक्कत है, ये रहा मेरा टेलीग्राम आईडी, और मेरे को बिल्कुल वहां पर अप्रोच करके आप मुझे बता सकते हैं, मेरे को पर्सनल मैसेज भेज सकते हैं अगर आपको कोर्स से रिलेटेड कोई दिक्कत है, ठीक है। So English discussion with Deepak sir is my Telegram ID where you can directly approach me if you are facing any kind of problem related to buying the course, or if you are facing any related to issue, you know, or like any issue related to the course. Okay, chaliye, thank you so much for joining and giving your support. My name is Deepak. Bye bye.